Good morning student. Now I'm going to start your new exercise, exercise 2.2। ठीक है, तो बेटा ये एक्सरसाइज काफ़ी हद तक नाइन्थ क्लास के ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि नाइन्थ क्लास में आपने किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना सीखा था। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ भी है। अब क्योंकि ये class 10th है इसलिए थोड़ा सा इसका अपडेटेड वर्जन है ये। ठीक है, तो नाइन्थ क्लास से थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है, find the zeros of the following quadratic polynomial and verify the relation between the zeros and coefficient. अब आपको दो चीज करके दिखानी है, पहला आपको जीरोस निकालना है, उसके बाद आपको दूसरे नंबर पर वेरीफाई करके दिखाना है relationship between coefficient and zeros का। तो ये कैसे करते हैं मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, देखिए। Okay student, just look up the question number one. Okay, first part. तो क्या दे रखा है आपको, एक क्वेश्चन दे रखी है x square minus two x minus eight, और आपसे कह रखा है इसके जीरोज निकालो। तो ये आपने अपनी नाइन्थ क्लास में सीखा था। कभी भी अगर आपको इस तरह से कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी जाती है तो सबसे पहले हम ये चेक करते हैं कि यहाँ क्या नंबर है और लास्ट में क्या नंबर है। ठीक है, और ये नंबर अरेंज है या नहीं है अपने सही ऑर्डर में। सही ऑर्डर का मतलब सबसे पहले एक्स स्क्वायर होना चाहिए, फिर एक्स का टर्म्स होना चाहिए और फिर नंबर होना चाहिए। ठीक है, इसी टर्म्स में अगर अरेंज हैं तो क्या करते हैं, यहाँ जो भी नंबर होता है उसका हम इधर वाले नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं। तो इधर कुछ भी नहीं है यानी कि वन, तो एट वन जा एट। अब जो भी हमारे पास नंबर आता है उसके हम करते हैं प्राइम फैक्टर। तो देखिए टू फोर जा, टू टू जा और टू वन जा, ये इसके फैक्टर हो गए two into two into two. अब इन नंबर से हम ऐसे दो नंबर बनाते हैं जिसको प्लस या माइनस करने पर ये बीच वाला नंबर आ जाए। तो देखिए मैंने लिया है टू टू जा फोर, तो एक फोर ले लिया, एक टू ले लिया। एस फोर और टू में, फोर में से टू माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए किसी भी नंबर को चेंज नहीं करना है, इसको ऐसे लिख देंगे, माइनस साइन ऐसे लिख दिया, सिर्फ इस फोर टू की जगह लिख दिया मैंने फोर माइनस टू, एक्स भी ऐसे ही लिख दिया और ये माइनस का एट भी ऐसे ही लिख दिया। ठीक है, तो इस मेथड को हम कहते हैं स्प्लिटिंग the middle term, मतलब बीच वाले टर्म को स्प्लिट कर देना, मतलब तोड़ देना। ठीक है, तो वही मैंने किया यहाँ पर। अब इसके बाद तो सिंपल प्रोसीजर आपको पता ही है, माइनस साइन का अंदर इंटू करेंगे, एक्स का भी करेंगे, तो ये हो जाएगा माइनस का फोर एक्स और माइनस माइनस प्लस का टू एक्स। बाकी नंबर हमने ऐसे कैसे नोट कर दिए। अब पहले दो नंबरों में क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो यहाँ एक्स माइनस फोर बचेगा। इन दोनों में क्या कॉमन है, टू कॉमन है, तो टू वन जा यानी एक्स रह गया, टू फोर जा यानी फोर रह गया। अब एक्स माइनस फोर यहाँ भी है, एक्स माइनस फोर यहाँ भी है। अगर दोनों में सेम नंबर आ रहा है इसका मतलब हमारा क्वेश्चन सही जा रहा है, और सही जा रहा है तो कॉमन ले लो। एक्स माइनस फोर दो में से कॉमन लिया तो यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा प्लस का टू।
ये हो गए हमारे फैक्टर। यहाँ तक आपने सीखा था नाइन्थ क्लास में, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, टेंथ क्लास की तरफ चलते हैं। तो टेंथ क्लास में आपसे पूछा है जीरोज निकालो। तो किसी भी फैक्टर के जीरोज निकालने के लिए हम उसे जीरो के इक्वल कर देते हैं। तो इसके जीरोज निकालने हैं तो इसे जीरो के इक्वल कर दो, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फोर। इसके जीरोज निकालने हैं, जीरो के इक्वल कर दिया, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया, माइनस टू। तो ये हमारा x equal to five four, x equal to minus two, it is called zeros of the quadratic equation. क्योंकि ग्रेटेस्ट पावर कितनी थी इसकी, टू, इसलिए कितने जीरोज निकल के आएँगे, टू। अच्छा, ये हमारे जीरोज निकले, ठीक है। मान लीजिए जीरो को मैंने पहले वाले को अल्फा और दूसरे वाले को बीटा से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। अल्फा बीटा लिखने में थोड़ा सा आसान रहता है इसलिए किया मैंने। अभी वेरीफाई करेंगे तो वहां पर इसका यूज आएगा। आप चाहो तो इसको अल्फा इसको बीटा ही मान सकते हैं, it's your choice. अच्छा, वेरीफाई कैसे करते हैं? आधा क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया, अब आ, बाकी का आधा कैसे करेंगे वो बताते हैं। तो वेरीफाई करने के लिए पहले हम दोबारा से इक्वेशन लिखेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसके बाद बाई कंपेयरिंग जनरल इक्वेशन, इसकी जनरल इक्वेशन से कंपेयर करेंगे। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के इक्वेशन की जनरल इक्वेशन क्या होती है, ये भी नाइन्थ में सीखी थी आपने, a x square plus b x plus c. इससे हमने कंपेयर किया तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, ए, और यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, कुछ नहीं, तो इसकी वैल्यू वन हो गई। यहाँ एक्स के साथ क्या है, बी, और यहाँ एक्स के साथ क्या है, माइनस टू, तो बी की वैल्यू माइनस टू हो गई। यहाँ अकेला नंबर क्या है, सी, और यहाँ अकेला नंबर क्या है, माइनस का एट, ठीक है, तो सी की वैल्यू माइनस एट हो गई। तो बस आपको रिलेशनशिप बताना है वेरीफाई करके। तो इसके दो फॉर्मूले होते हैं, पहला होता है सम ऑफ जीरोस यानी कि अल्फा प्लस बीटा, इसका फॉर्मूला होता है माइनस बी अपॉन ए, ठीक है। तो ये हमारे जीरोस निकले हैं और ये हमारे क्या है, कॉफिशियंट है। कॉफिशियंट जानते हैं, कॉफिशियंट का मतलब जो नंबर मल्टीपल्स में होते हैं उसे हम कॉफिशियंट कहते हैं। तो ये इसका फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है, this is the most important thing. आगे और भी क्वेश्चन में इसका यूज आएगा। ओके, तो देखो अल्फा की जगह मैंने अल्फा की वैल्यू जो थी उसको पुटअप किया, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू को पुटअप करेंगे, बी की जगह पर बी की जो वैल्यू थी वो रख दी, और ए की जगह पर जो ए की वैल्यू थी उसको रख दिया। तो प्लस माइनस माइनस हो गया और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो फोर माइनस टू क्या आ गया, two, and two is equal to two, यानी कि ये हो गया हमारा वेरीफाइड। इसी तरह से इसका एक और फॉर्मूला है, उसको भी आप वेरीफाई करेंगे। नाउ प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, दूसरा फॉर्मूला इसका होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस यानी अल्फा इंटू बीटा, ठीक है, ये हमारा प्रोडक्ट हो गया। इसका फॉर्मूला होता है सी अपॉन ए। फिर से वैल्यू रखेंगे, अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू।
तो फोर टू ज़ा एट, ये माइनस का एट हो गया और ये भी माइनस का एट है, यानी ये भी हमारा हो गया वेरीफाइड। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को वेरीफाइड कर सकते हैं। और यही नहीं, इसके सारे के सारे क्वेश्चन इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करने हैं। Okay, just look up the second part of it. ये लिखा है four S square minus four S plus one. तो मैंने आपको अभी जो बताया था वही काम करेंगे। पहले देखते हैं सही ऑर्डर है कि नहीं। तो सबसे बड़ी पावर, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, यानी कि सही ऑर्डर है। फिर लास्ट वाले नंबर का स्टार्टिंग वाले नंबर में मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो वन फोर जा फोर हो गया। अब इस फोर के हमने किए प्राइम फैक्टर, ठीक है, इसके हमने किए प्राइम फैक्टर। तो कितने फैक्टर आ गए हमारे पास, टू इंटू टू। अब इन दो का यूज ऐसा करना है कि प्लस या माइनस करने पर ही बीच वाला नंबर आ जाए। तो ऑब्वियसली दो में हम दो को जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो वही हमने किया, किसी और नंबर में कोई चेंज नहीं। देखो ये ऐसे लिखा हुआ है, माइनस साइन ऐसे लिखा है, सिर्फ फोर की जगह लिख देंगे हम टू प्लस टू। एस भी ऐसे लिखा हुआ है, वन भी ऐसे लिखा हुआ है, इसलिए इस मेथड को कहते हैं splitting the middle term method. अब देखिए माइनस का अंदर इंटू किया, एस का भी इंटू करेंगे तो minus two S minus two S, और ये देखो पहले नंबर ऐसे के ऐसे लिखे हैं। अब देखते हैं दोनों में कॉमन क्या है। तो देखो बेटा इसमें और इसमें क्या कॉमन है, टू एस। टू एस को कॉमन निकाला तो टू टू जा फोर, यानी टू एस रह जाएगा। वैसे यहाँ पर टू एस चला गया तो यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, तो माइनस का वन। अब यही नंबर हमको यहाँ लेके आना होता है, तो यहाँ पर टू एस पॉजिटिव है और यहाँ पर टू एस क्या है, निगेटिव है, यानी हमको साइन चेंज करना है। और जब भी साइन चेंज करना होता है तो हम माइनस साइन कॉमन लेते हैं, तो माइनस का वन कॉमन लिया, इससे क्या होगा, अंदर के साइन बदल जाएँगे, जो माइनस था वो प्लस वन गया और जो प्लस था वो माइनस वन गया। अब देखिए ये नंबर और ये नंबर सेम है क्या, यस सेम है, और सेम है इसका मतलब हमारा क्वेश्चन सही है। इसको हमने कॉमन निकाला तो यहाँ रह जाएगा टू एस और यहाँ रह जाएगा माइनस का वन। ओके, ये हमारे हो गए इसके फैक्टर। लेकिन मैंने कहा ना यहाँ पर अभी हमें ये नाइन्थ क्लास तक का काम नहीं करना, ये नाइन्थ क्लास तक का काम हो गया। अब इसके बाद थोड़ा टेंथ का काम भी करना है। तो अब क्या करते थे टेंथ पे, यहाँ पूछा गया जीरोज, तो हम जीरोज निकालने के लिए क्या करते हैं, जीरो के बराबर कर देते हैं। इसका जीरोज निकालना है तो इसे जीरो के बराबर कर देंगे, माइनस वन इधर आके प्लस वन हो गया, two S is equal to one, तो S is equal to one upon two. Same procedure ये भी होगा, यहाँ भी सेम वैल्यू आ गई। अब क्या करेंगे, एक नंबर को अल्फा मान लो और दूसरे को बीटा मान लो, ठीक है। अब क्या करना है, हमें वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई करने का मैंने क्या तरीका बताया था आपको, सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्वेश्चन लिखते हैं, इसके बाद इसको इसकी जनरल इक्वेशन से कंपेयर करेंगे। तो जनरल इक्वेशन क्या होती है, क्योंकि यहाँ एस है तो यहाँ एस लगा देंगे, A S square plus B S plus C. तो एस स्क्वायर के साथ ए है, यहाँ एस स्क्वायर के साथ फोर है, तो ए की वैल्यू फोर हो गई। यहाँ एस के साथ बी है और यहाँ एस के साथ फोर माइनस फोर है, तो बी की वैल्यू माइनस फोर हो गई। यहाँ सी अकेला और यहाँ पर वन अकेला, तो सी की वैल्यू वन हो गई। अब बस आपको दो फॉर्मूले L H S equal to R H S prove करने हैं। तो पहला फॉर्मूला होता है sum of zeros, alpha plus beta is equal to minus B upon A. ये याद रखना है फॉर्मूला आपको। अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू रखी और बीटा की जगह बीटा की वैल्यू रखी।
माइनस बी की जगह बी की वैल्यू रख दी और ए की जगह हमने ए की वैल्यू रख दी। इससे क्या हो जाएगा भाई, आधा और आधा एक होता है, चाहे तो डायरेक्ट लिख दो या फिर एलसीएम भी ले सकते हैं। तो देखिए मैंने एलसीएम लिया, टू और टू, टू एलसीएम, ऊपर वन प्लस वन हो जाएगा, यहाँ minus minus plus four upon four, तो ये भी टू अपॉन टू आ गया, ये फोर अपॉन फोर है, चाहो तो ये काट दो और ये भी काट दो, तो क्या आ जाएगा वन is equal one, इसका मतलब इट इज वेरीफाइड। ओके, इसी तरह से इसका हम सेकंड वाला पार्ट भी सॉल्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वाला पार्ट क्या दे रखा है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का क्या फॉर्मूला होता है, alpha into beta is equal to C upon A. Alpha और बीटा दोनों की वैल्यू को पुटअप किया, सी की जगह सी की वैल्यू लगाई, ए की जगह ए की वैल्यू लगा दी, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, ऐसे ये वन अपॉन फोर, दोनों इक्वल यानी कि वेरीफाइड। ओके, इसी तरह से इसका नेक्स्ट वाला पार्ट भी है, उसको भी करेंगे। एक्चुअली क्या है कि सारे क्वेश्चन एक ही जैसे प्रोसीजर के हैं, तो आपकी सिर्फ हेल्प करने के लिए मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। Just look up the third part of it. Third वाला पार्ट क्या दे रखा है आपको, six x square minus three minus seven x. अब ये सही ऑर्डर नहीं है। क्यों नहीं है सही ऑर्डर? यहाँ एक्स स्क्वायर आ रहा है, फिर नंबर आ रहा है, फिर एक्स आ रहा है, जबकि क्या बताया था मैंने आपको, सबसे बड़ी पावर, फिर छोटी पावर, फिर उससे छोटी। इसलिए पहले सही ऑर्डर में लिखेंगे, ठीक है ना। अगर सही ऑर्डर में नहीं लिखोगे तो क्वेश्चन आपका यहीं पे गलत हो जाएगा, ठीक है। अब बस हमारा सही ऑर्डर में आ गया, then you know very well the procedure. क्या करते हैं, लास्ट नंबर का स्टार्टिंग के नंबर में मल्टीप्लाइड, तो थ्री सिक्स जा एटीन, ये हो गए एटीन। अब इसके करेंगे हम प्राइम फैक्टर, तो टू से दिया नाइन टाइम, थ्री से देंगे थ्री टाइम और थ्री से देंगे वन टाइम, ठीक है। हमारे पास फैक्टर कितने आ गए, two into three into three. अब इन तीन डिजिट का हमें ऐसे दो डिजिट बनाने हैं, इसको प्लस या माइनस करने पर सेवन आ जाए। तो देखिए थ्री थ्री या नाइन, एक नाइन हो गया, एक टू हो गया, नाइन में से टू माइनस कर दें तो क्या आ जाता है, सेवन। तो बस सभी नंबर ऐसे ही लिखने हैं, बस सेवन की जगह क्या लिख देंगे हम, नाइन माइनस टू। ओके, बाकी सब जगह एक जैसे रहे ना। इसी मेथड को कहते हैं splitting the middle term method, ठीक है। इसकी बात का प्रोसीजर तो आपको पता ही है, how to solve. Multiplied किया minus nine x minus minus plus के टू एक्स। अब पहले दो में क्या कॉमन है, ये भी थ्री की टेबल में आता है, ये भी थ्री की टेबल में आता है, तो थ्री कॉमन, यहाँ भी एक्स, यहाँ भी एक्स, तो एक्स भी कॉमन। इसको कॉमन निकालेंगे मतलब थ्री का इसमें डिवाइड किया तो क्या बचा, टू एक्स। दो पावर थी ना, एक चलेगी तो एक बची। थ्री का इसमें डिवाइड करेंगे थ्री, थ्री जा नाइन, ये तो एक ही एक्स था, वो चला ही गया, इसलिए यहाँ कुछ नहीं बचा। अब यही नंबर हमको यहाँ चाहिए, लेकिन यही तो नंबर लिखा हुआ है। अब जब सेम नंबर चाहिए होता है तो यहाँ प्लस वन लिख देते हैं, क्योंकि कुछ कॉमन है नहीं भाई, जिसमें कुछ भी कॉमन नहीं है उसका तो वन है, ठीक है, जहाँ कुछ भी नहीं होता वहां वन होता है, तो वन हमने लिख दिया, तो ये ऐसी नंबर लिख देंगे टू एक्स माइनस थ्री।
अब ये नंबर और ये नंबर सेम है, और अगर ये नंबर सेम है तो कॉमन निकालेंगे तो यहाँ रह जाएगा थ्री एक्स और यहाँ रह गया प्लस का वन। तो ये हमारा हो गया नाइन्थ क्लास तक का method, splitting the middle term से फैक्टर करना। अब निकालेंगे इसके जीरोज, तो जीरोज का तरीका भी भाई इतना बता दिया, अब तो समझ में आ ही गया होगा। क्या करते हैं जीरोज के लिए, हम जीरो के इक्वल करते हैं। तो इसको हमने जीरो के इक्वल किया, माइनस थ्री इधर आके हो जाएगा प्लस, यानी two x equal to three, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा three upon two. Same as three x plus one equal to zero, तो three x is equal to minus one, तो एक्स इक्वल टू माइनस का वन अपॉन थ्री। एक नंबर अल्फा मान लो और दूसरे को बीटा मान लीजिए। इसके बाद आधा हमारा क्वेश्चन हो गया। अगर ये चार नंबर में आता है तो दो नंबर आपके यहीं पर हो गए। अब, अब करना है आपको वेरीफाई। तो how to verify this number, सबसे पहले हमने क्वेश्चन लिखा, इसके बाद भाई कंपेयर करेंगे विद the general equations. क्या होगी, यहाँ एक्स है तो a x square plus b x plus c, x square के साथ क्या है ए, और यहाँ क्या है सिक्स, तो ए की वैल्यू सिक्स। एक्स के साथ क्या है बी, और यहाँ एक्स के साथ क्या है माइनस सेवन, तो b is equal to minus seven. C अकेला माइनस थ्री अकेला, यानी कि सी की वैल्यू हो गई माइनस का three. Now only two formulas we have to prove, ठीक है। पहला फॉर्मूला होता है sum of zeros, alpha plus beta is equal to minus b upon a. तो देखो अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू लगा दी, क्योंकि बीटा माइनस में था इसलिए ब्रैकेट लगा दिया है। बी की जगह बी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू। अब बी भी माइनस में था इसलिए मैंने ब्रैकेट लगा दिया, ठीक है। तो देखो प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे, इन दोनों का एलसीएम लिया टू सिक्स आ गया, टू का डिवाइड किया सिक्स में थ्री टाइम और थ्री थ्री जा नाइन, थ्री का करेंगे टू टाइम्स टू वन जा टू, ठीक है। ये माइनस माइनस प्लस का हो गया सेवन अपॉन सिक्स, नाइन में से टू माइनस करेंगे तो कितना आएगा सेवन, तो ये भी सेवन अपॉन सिक्स, ये भी सेवन अपॉन सिक्स, यानी कि हमारा हो गया वेरीफाइड। एक और फॉर्मूला होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, वो लगा दिया alpha into beta is equal to c upon a. याद रखना है फॉर्मूला, फॉर्मूला नहीं भूलना है, ठीक है ना बेटा। तो अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू, बस थ्री वन जा थ्री और टू थ्री जा सिक्स, दोनों बराबर बराबर मतलब वेरीफाइड। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए move on to the next question. अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको फोर्थ वाला दे रखा है, four u square plus eight u. अब ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूजिंग मतलब तीसरा नंबर है ही नहीं। अब तीन नंबर नहीं है तो बीच वाले को क्यों स्प्लिट करेंगे, फिर तो जरूरत ही नहीं है क्योंकि बीच का नंबर ही नहीं होगा। तो ये तो डायरेक्ट सॉल्व हो रहा है। भाई दो नंबर दे रखे हैं तो दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है आपको, फोर इसमें आ रहा है, इसकी फोर की टेबल में एट भी आता है, यू यहाँ भी है, यू यहाँ भी है, तो निकाल लिया हमने four you common. Four you common लेंगे तो यहाँ क्या रह जाएगा यू और यहाँ क्या रह जाएगा टू।
हो गए फैक्टर। फैक्टर का मतलब होता है just put up the number into multiplication form. अगर दो नंबरों को मल्टीप्लाइड वाली फॉर्म में लिख दिया जाए तो उसी को कहते हैं हम फैक्टर। तो हो गए फैक्टर। अब इसके बाद बाकी प्रोसीजर कर लीजिए। जैसे जीरोज निकालना है तो दोनों को जीरो के बराबर कर दो। इसे जीरो के बराबर करेंगे तो u बराबर जीरो अपॉन फोर यानी कि जीरो आ जाएगा। इसे जीरो के बराबर करेंगे तो u plus two is equal to zero, तो u is equal to minus two हो जाएगा। अब एक को अल्फा मान लेते हैं, एक को बीटा मान लेते हैं। अब same procedure for all question, not a single change. देखो क्या करेंगे, वेरीफाई करने के लिए पहले इक्वेशन लिखी by compare with the general equation. अब जनरल इक्वेशन में यहाँ एक्स होता तो यहाँ एक्स लिखते, यहाँ यू है तो यहाँ यू लिखा जाएगा। तो a u square plus b u plus c. U square के साथ क्या है ए, और यहाँ you square के साथ क्या है फोर, तो a is equal to four हो गया। यू के साथ बी है और यहाँ यू के साथ एट है, तो b is equal to eight हो गया। अब यहाँ पर सी अकेला है, यहाँ तो अकेला कुछ भी नहीं है, अब कुछ नहीं मतलब जीरो, तो c is equal to zero हो गया। ओके, नाउ अब इसके बाद क्या करते हैं, सिर्फ दो फॉर्मूले उनको प्रूव करना है आपको। कैसे करेंगे prove? Sum of the zeros क्या होता है, alpha plus beta is equal to minus b upon a. तो अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, बी की जगह बी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू। तो जीरो माइनस टू मतलब माइनस टू, और फोर से एट कट हो जाएगा टू टाइम्स, माइनस साइन है इसलिए माइनस टू हो गया बराबर, और बराबर मतलब वेरीफाइड। ऐसे ही लेते हैं हम प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या हो जाएगा, सी अपॉन ए, ठीक है। तो अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू। जीरो में किसी का मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो आता है, जीरो में किसी का डिवाइड करते हैं तो भी जीरो आता है, तो ये भी हमारा हो गया verified. Okay, now move on to the next question of it. सारे आसान हैं, ये वाले तो और ज्यादा आसान है भाई। अब ये लिखा है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, अब इसमें तो कुछ कॉमन ही नहीं है। अब कुछ कॉमन नहीं है तो फैक्टर कैसे करें, डायरेक्ट आंसर भी कर सकते हैं, फैक्टर भी कर सकते हैं, इसके और भी तरीके हैं। मैंने एक तरह का यूज किया हुआ है, आपको एक और तरीका बता सकता हूँ, ठीक है। जैसे इसके अगर फैक्टर ही करना चाहते हैं तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, T square minus minus sign है इसलिए इसको हम अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर कर सकते हैं। अब एक आइडेंटिटी आप जानते हैं, a square minus b square is equal to a plus b और ए माइनस बी। नाइन्थ क्लास में सीखी थी ना आपने आइडेंटिटी, वो लगा दो, एक बार दोनों को प्लस कर दो, t plus under root fifteen और एक बार माइनस कर दो, t minus under root fifteen, ठीक है, ये भी हो जाएगा। अब जीरोस के लिए हम क्या करेंगे, इसको जीरो के बराबर करेंगे तो इसकी वैल्यू माइनस में आ जाएगी, इसकी वैल्यू प्लस में आ जाएगी, तो आंसर यही आना है। आप ऐसे भी कर सकते हो और ऐसे डायरेक्ट भी कर सकते हो। For zeros t square minus fifteen is equal to zero, ठीक है, तो टी स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, फिफ्टीन। स्क्वायर हटाते हैं तो स्क्वायर रूट लगा देते हैं प्लस माइनस लगा के, इसका मतलब प्लस भी आंसर है और माइनस भी आंसर है। तो टी की वैल्यू हो गई रूट फिफ्टीन और टी की वैल्यू हो गई माइनस का रूट फिफ्टीन। और जैसे कि मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया था, यहाँ भी वही करेंगे, एक को अल्फा मान लेंगे और दूसरे को बीटा, क्योंकि प्रूविंग में आसानी हो जाती है ना इसलिए।
अब वेरीफाई करने के लिए क्वेश्चन लिखा हमने, कंपेयर किया इसको हमने इक्वेशन से, क्योंकि यहाँ टी था इसलिए हमने जनरल इक्वेशन में भी टी लिखा। A t square plus b t plus c, तो टी स्क्वायर के साथ ए है और यहाँ क्या है, कुछ नहीं, तो ए की वैल्यू वन। यहाँ टी के साथ बी है, यहाँ तो टी ही नहीं है, नहीं है तो जीरो। यहाँ सी अकेला और यहाँ माइनस फिफ्टीन अकेला, तो c is equal to minus fifteen. फॉर्मूले आप जानते ही हैं, दो फॉर्मूले में वेरीफाई करने होते हैं, क्योंकि एक में बी और ए आ जाता है, दूसरे में सी और ए आ जाता है, तो तीनों कोएफिशिएंट का यूज करना है ना हमें, इसलिए। तो alpha plus beta is equal to minus b upon a, alpha की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, बी की जगह बी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू। एक प्लस एक माइनस तो जीरो हो जाएगा, और जीरो में किसी के डिवाइड करते हैं तो भी जीरो आता है। हो गया वेरीफाइड। ओके, बिल्कुल इसी तरह से इसका प्रोडक्ट ऑफ जीरोज कर सकते हैं। Alpha into beta is equal to c upon a, alpha की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की value, c upon a, c की जगह सी वैल्यू और ए की जगह ए वैल्यू। अगर बताए root root same number multiply में रूट हट जाता है, साइन वैसे के वैसे ही रहेगा, और यहाँ भी माइनस फिफ्टीन बराबर आ गए, हो गया verified. Okay, now move on to the next question and the last question of this first part. सारे ही पार्ट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए इस बार, ठीक है। तो नो होमवर्क, जस्ट आपको रिवाइज करने हैं सारे के सारे, यही आपका होमवर्क है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले क्वेश्चन बताया था, पहले चेक करेंगे क्वेश्चन राइट है कि नहीं है। तो three x square minus x minus four, तो देखो एक्स स्क्वायर की सबसे बड़ी पावर, छोटी पावर उससे छोटी, तो क्वेश्चन सही है। अब क्या करते हैं, लास्ट नंबर का स्टार्टिंग वाले नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फिर इसके हम करते हैं प्राइम फैक्टर, टू से दिया सिक्स टाइम, फिर टू से देंगे थ्री टाइम और फिर थ्री से देंगे वन टाइम, तो two into two into three, ये तीन नंबर आ गए। इन तीन नंबरों को ऐसे यूज करना है कि वन आ जाए, तो इसी को ले लो, टू टू जा फोर और three, four minus three one होता है, ठीक है। तो वही हमने किया, सारे नंबर सेम लिखेंगे, बस बीच इसकी जगह पर फोर माइनस थ्री आ जाएगा। इसी को कहते हैं हम splitting the middle term method. अंदर मल्टीप्लाई करो, minus four x minus minus plus का थ्री एक्स, इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, सिवाय एक्स के कुछ भी कॉमन नहीं है, तो एक्स कॉमन निकाल लिया, तो यहाँ थ्री एक्स, यहाँ माइनस का फोर बचा। अब यहाँ थ्री एक्स है, यहाँ भी सेम नंबर है, तो कुछ कॉमन निकालना ही नहीं है, तो क्या लिख देंगे, प्लस वन, तो ये भी थ्री एक्स माइनस फोर हो गया। सेम नंबर है ना, और सेम नंबर होता है तो कॉमन निकाला, तो यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा प्लस वन, तो ये हमारे हो गए फैक्टर। अब फैक्टर निकालने के बाद क्या करते हैं हम, जीरोज निकालेंगे। जीरोज निकालने के लिए क्या करेंगे, इसे जीरो के इक्वल करते हैं। तो देखिए इसको जीरो के इक्वल किया ऐसा हमने, तो three x minus four equal to zero, तो three x is equal to four, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, four upon three. Same as इसके जीरोज निकालने तो x plus one equal to zero, तो x is equal to minus one.
एक को अल्फा मान लो, दूसरे को बीटा मान लो। फिर क्या करेंगे, same step for all questions, ठीक है, ध्यान रखना है। तो क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो क्वेश्चन लिखा, जनरल इक्वेशन लिखी, a x square plus b x plus c, compare करके ए बी सी निकाला, एक्स स्क्वायर के साथ ए और यहाँ पर थ्री, तो a is equal to three, x के साथ बी और यहाँ पर कुछ नहीं है यानी कि वन, तो b is equal to minus one, minus sign है ना इसलिए, सी अकेला माइनस फोर अकेला, तो c is equal to minus four. अब क्या करते हैं हम, यहाँ पर दो फॉर्मूले हैं उनको वेरीफाई करना होता है। पहला है sum of zeros, alpha plus beta is equal to minus b upon a, तो अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, बी की जगह बी की वैल्यू और ए की जगह ए की वैल्यू। अब ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, इसके नीचे मैंने वन मान लिया, एलसीएम लेंगे, थ्री और वन का एलसीएम थ्री, तो थ्री का दिया वन टाइम, वन का ऊपर करेंगे तो फोर, वन का दिया थ्री टाइम तो थ्री वन जा थ्री, ऐसे ही माइनस माइनस प्लस का वन अपॉन थ्री, तो फोर माइनस थ्री क्या होता है वन, तो ये हमारा क्या आ गया वन अपॉन थ्री और ये भी वन अपॉन थ्री, यानी कि हो गया हमारा ये वेरीफाइड। इसी तरह से दूसरी वाली वैल्यू भी प्रूव कर सकते हैं आप। दूसरी वाली वैल्यू क्या है, product of zeros, alpha into beta is equal to क्या होता है सी अपॉन ए, तो अल्फा इंटू बीटा की हमने यहाँ पर अल्फा की जगह अल्फा की वैल्यू, बीटा की जगह बीटा की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू, ए की जगह ए की वैल्यू। अब इसका माइनस साइन है, माइनस वन का इसमें इंटू हो जाएगा तो माइनस फोर अपॉन थ्री और ये भी माइनस फोर अपॉन थ्री हो गया ना, verified. Okay, now the next question I will explain you in my next video.